हे गाइस, आप सबका स्वागत है Atmix में। आज की वीडियो होने वाली है काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी नॉलेजेबल। काफ़ी सारे डॉग ब्रीड में फ्लाइज और ticks की प्रॉब्लम होती है, उसके कारण डॉग ब्रीड को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। समर्स में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम इवन फेस करते हैं वो ticks के कारण और फ्लाइज के कारण। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ Home remedies बताऊंगा fleas के बारे में और ticks की भी एक दो रेमेडीज़ बताऊंगा, जिससे आप ticks भी घर पे ही रिमूव कर सकते हो। और fleas की तो काफ़ी अच्छी वाली बताने वाला हूँ, जिससे आपके डॉग ब्रीड की बॉडी से fleas गायब हो जाएंगे अगर आप अच्छे से उसे फॉलो करोगे तो। तो आज की वीडियो काफ़ी अच्छी होने वाली है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, सारे डॉग लवर को मिल सके वीडियो, ताकि डॉग ब्रीड को प्रॉब्लम ना हो। इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ticks और fleas के कारण कुछ प्रॉब्लम्स होती है वो बता देता हूँ आपके डॉग ब्रीड को। सबसे पहले रेडनेस, इरिटेशन, Itching, ये सब प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है डॉग ब्रीड में। अगर टिक फीवर हो जाए तो काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो जाता है वो मामला, इसलिए ticks नहीं होने देने चाहिए आपके डॉग ब्रीड को। कई सारे ओनर्स, डॉग लवर चेक ही नहीं करते उनके डॉग ब्रीड को, ईयर्स में ticks हो जाते हैं काफ़ी ज़्यादा, उसके बाद उनको ख्याल आता है कि चलो अब वेट के पास ले जाता हूँ। तो ये सब गलतियाँ मत कीजिए। आप तो सिर्फ बोल देते हो बाद में ले जाएंगे, लेकिन डॉग ब्रीड को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही होती है fleas और ticks के कारण। उनके जो पूरे शरीर पे खुजली आ जाती है, खाना अच्छे से नहीं खाते, खाना भी छोड़ देते इवन कई सारे डॉग ब्रीड। तो इसलिए ये दोनों चीज़ें काफ़ी ख़राब कर सकती है आपके डॉग ब्रीड को। इवन जो fleas होती है वो सिर्फ वो ही नहीं आती उसके डॉग के बॉडी पे, वो कई सारे बैक्टीरियाज भी लाते हैं आपके डॉग की बॉडी पे, जिससे उनको काफ़ी सारी हार्मफुल डिजीज़ेस भी हो सकती है। इसलिए उनको रिमूव करना काफ़ी ज़रूरी है। तो ये कुछ Home remedies है, आप ट्राई कर सकते हो, उनसे बेनिफिट हो तो काफ़ी अच्छा ही रहेगा। तो चलिए मैं सबसे नंबर वन वाली बता देता हूँ। सबसे पहला आता है सबसे कॉमन बाथ। आपके डॉग ब्रीड का रेगुलरली टाइम टू टाइम, यानी जब भी टाइम आप करते हो, जितने दिन में करते हो, वो बाथिंग करते रहिए। क्योंकि अगर आपके डॉग ब्रीड को आप बाथ नहीं कराते हो तो उसके कारण वो ख़राब होता है, ticks अंदर के अंदर ही रहते हैं, fleas वैसे ही रहते हैं और रिमूव नहीं होते। उसके कारण उसकी स्किन रेडनेस देखने को मिलेगी, वो बाइट कर देता है, वो fleas जहाँ पे होती है वहाँ Itching होती है इसलिए तो, और वो उसी चक्कर में उसके नुकीले दांतों के कारण वो वहाँ पे ब्लडिंग भी निकाल देता है। तो उसकी बाथिंग प्रॉपरली करोगे तो एक वे ये है जिससे कि उसकी जो ticks है और जो fleas है वो रिमूव हो सकती है इनिशियल स्टेज पे हो तो। आगे हो तो नंबर टू आपको ज़रूर से फॉलो करना चाहिए। तो नंबर टू पे है ऑलिव ऑयल। तो ये ऑलिव ऑयल आपको क्या करना है कि हाथ पे रब कर लेना है और आपकी डॉग ब्रीड की स्किन पे रब कर देना है अच्छे से, जहाँ पे fleas हो वहाँ पे ज़्यादातर के लगा दीजिए। उसके बाद फाइव मिनट्स तक आपको वो रखना है और आपके डॉग ब्रीड को वॉश कर लेना है। इससे बेनिफिट क्या-क्या होंगे? सबसे पहले ऑलिव ऑयल के अलग-अलग बेनिफिट्स है डॉग ब्रीड के लिए, वो तो होंगे ही, साथ-साथ जो fleas होंगी उन्हें ये रिमूव कर देगा, साथ-साथ कुछ fleas को ये मार भी देगा। तो इससे क्या होगा कि जो fleas होगी रिमूव भी हो रही है और कुछ मर भी रही है, तो इससे वो धीरे-धीरे आपकी डॉग ब्रीड की बॉडी से चला जाएगा और fleas की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी।
नेक्स्ट आता है साइट्रस फ्रूट्स पील। अब आपके डॉग ब्रीड की फ्लाइज को रिमूव करने के लिए ये एक बेस्ट वे बोल सकते हो आप। आपको क्या करना है, साइट्रस फ्रूट्स होते हैं जैसे कि आप लेमन ले लो या फिर ऑरेंज ले लो, उनकी जो पील्स होती है यानी छिलके होते हैं उनको आपको गर्म कर लेना है, बॉईल कर लेना है, थोड़ी देर वेट करना है और जैसे ही वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगा उसे ठंडा होने देना है और फ़िल्टर कर लेना है। उसके बाद थोड़ा सा आपके डॉग ब्रीड की स्किन के ऊपर लगा देना है और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेंगे। जो भी बेस्ट वे मैं कह सकता हूँ कि आपके डॉग ब्रीड के जो फ्लाइज है उनको रिमूव करने में ये रिमूव करेगा, लेकिन उससे ज़्यादा काम करेगा कि फ्लाइज़ को दूर रखने में ये मदद करेगा। नेक्स्ट, कई बार आप देखते हो कि डॉग ब्रीड एक जगह पे ही बैठता है या कोई एक पर्टिकुलर जगह होगी जहाँ पे बैठने के कारण फ्लाइज उसे हो रहे हैं, वो कोई भी हो सकती है। तो आपको क्या करना है कि बनाना जो होता है उसका छिलका ले लेना है और वो जहाँ पे आपका डॉग ब्रीड बैठता है वहाँ पे रख देना है। बनाना फ्लाइज को दूर रखेगा क्योंकि वो कंटेन करता है पोटेशियम। लेकिन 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 याद रखें कि आपका डॉग ब्रीड वो बनाना का जो पील है यानी छिलका है वो खाए ना, क्योंकि वो उनके लिए हार्मफुल हो सकता है। इसलिए आप डॉग ब्रीड जब उठ जाए वहाँ से तब थोड़ी देर रख लीजिए, डॉग ब्रीड सो रहा हो तो आसपास रख दीजिए, पर ध्यान रखें बस खाए ना। इससे क्या होंगे, फ्लाइज उसके ऊपर नहीं आएंगे। साइट्रस फ्रूट पील्स जो मैंने बताया था वो ticks के लिए भी काम करेगा। सेकेंड एक और ticks के लिए मैं आपको बता देता हूँ होम रेमेडी है, वो है नीम ऑयल। आपको फ्यू ड्रॉप्स ले लेने, आपके हाथ पे रब कर लेना है और डॉग ब्रीड की स्किन पे उसे लगा देना है। अगर आपकी डॉग ब्रीड की स्किन ज़्यादा सेंसिटिव हो तो थोड़ा सा आलमंड ऑयल आपको उसमें मिक्स कर देना है और वो नॉर्मल हो जाएगा, उससे डाइल्यूट हो जाएगा। फिर आप अपने डॉग ब्रीड की स्किन पे वो लगा सकते हो। फ्यू ड्रॉप्स लेके पाम में लगा के उसकी स्किन पे लगा दीजिए। इससे ticks रिमूव होंगे क्योंकि ये ticks को हार्म करता है, नीम हार्म करता है ticks को, तो इससे वो ticks रिमूव हो जाएंगे और आपका डॉग ब्रीड से ticks हट जाएंगे। तो ये Home remedies मैंने आपके लिए काफ़ी मेहनत से ढूंढी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। होपफुली अगर आपके डॉग ब्रीड के ticks जाते हैं तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं। अगर आप यूज़ कर रहे हो या फिर ट्राई करने वाले तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं। और कोई वीडियो चाहिए तो ज़रूर से कमेंट करके बताएं, मैं जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।